नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं एकदम स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और एकदम झकास होंगे। तो भाई साहब एक नया नया वाला टॉपिक आपके सामने हाजिर है जिसका नाम है HCF LCM। और अगर बात करें इस टॉपिक की तो हर एग्जाम में से एक बार क्वेश्चन आ ही जाता है इस टॉपिक में से, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है आप सभी के लिए। बेसिक सीखेंगे आज, बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही आसान सा टॉपिक है ये। तो भाई आपको हमेशा की तरह क्या करना है, लास्ट तक देखना है और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। चलो सब बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। और आपके मन में ख्याल आता होगा जब भी आप HCF LCM पढ़ते होंगे कि भाई साहब ये होता क्या एक्चुअल में, समझाओ तो सही। देखो यहाँ पर मैं आपको दो वर्ड्स लिखूंगा, बोले कौन कौन से। मैं लिख रहा हूँ भाई साहब LCM, मैं लिख रहा हूँ भाई साहब आपके सामने LCM, और मैं लिख रहा हूँ भाई साहब आपके सामने HCF। दो वर्ड्स लिखे मैंने, एक लिखा LCM और एक लिखा मैंने HCF। देखो मेरा मतलब क्या है, मैं आपको इस तरह से पढ़ाना चाहता हूं जिससे आपको जीवन के अंदर कहीं भी कोई दिक्कत ना आए, ठीक है। आपको रट्टाफिकेशन करने की कोई ज़रूरत महसूस ही ना हो। और हमने ऐसा ही पढ़ा है स्टार्टिंग से लेके अभी तक। अब देखो इसकी अगर मैं फुल फॉर्म की बात करूं तो ये होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल। ये क्या होता है भाई साहब, इसकी फुल फॉर्म होती है least common multiple, least L E A S T, least common multiple, ठीक है। लिख देते हैं वापस से L E A S T, least common, least common multiple. ये होता है भाई साहब आपका मल्टीपल, ठीक है। ये होता है आपका फुल फॉर्म किसकी, LCM, जिसको हिंदी में बोलते हैं लघुत्तम समावर्तक, ठीक है। HCF क्या होता है, highest common factor, highest highest common factor, ये होता है भाई साहब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है। अब यहां पर है ना कई लोगों को दिक्कत रहती है, समझते कुछ है नहीं, रट लेते हैं और चीजें जिंदगी भर अपना जीवन को यही समझ नहीं आता कि LCM HCF होता क्या है, ठीक है। केवल रट्टाफिकेशन कर लेते हैं। यहाँ देखो यहाँ पर लीस्ट का मतलब होता है सबसे छोटा, कॉमन का होता है जो सब में आए, और मल्टीपल का मतलब देखो एक वर्ड है आपके पास मल्टीपल और एक वर्ड है आपके सामने फैक्टर। ये दोनों वर्ड जब तक आपको समझ में नहीं आएंगे भाई साहब, ना तो आपको LCM समझ में आएगा ना ही आपको HCF समझ में आने वाला है, ठीक है। देखो हाईएस्ट का मतलब सबको पता है सबसे बड़ा, कॉमन का मतलब है सब जो सब में कॉमन आ जाए, चाहे बीच का हो जाए, ठीक है, सब में हो उसको बोलते हैं कॉमन। लेकिन ये दो वर्ड जो होते हैं ना, ये हमारा क्या करते हैं, यहीं से आपकी निकलती है भाई साहब किसकी डेफिनेशन, LCM और HCF की डेफिनेशन यहीं से निकलती है। बोले सर कैसे निकलती है, मैंने कहा बताते हैं आपको। देखो मल्टीपल क्या होते हैं और फैक्टर क्या होता है, दोनों के बारे में आपको बताता हूं मैं। अगर मैं सबसे पहले बात करूं आपसे मल्टीपल की, देखो मल्टीपल की अगर मैं बात करना चाह रहा हूं, मैंने यहाँ पे लिख रहा हूं दस, यहाँ लिख रहा हूं दस और यहाँ लिख रहा हूं भाई साहब, यहाँ भी लिख रहा हूं मैं दस, ठीक है। मैं दोनों ही जगह टेन टेन मैंने लिखा है। समझना एक तो आराम से समझना, ढंग से समझना, यहीं से आपका सब कुछ यहाँ से होने वाला है, ठीक है। अब देखो इधर समझना एक चीज को, मल्टीपल का मतलब होता है गुणज, इसको मैं मल्टीप्लाई करते रहूं, दस के बाद क्या आएगा, दस को मल्टीप्लाई करो, दो से कितना आ जाएगा बीस, फिर कितना आ जाएगा सर थर्टी, फिर कितना आ जाएगा फोर्टी, फिर कितना आ जाएगा फिफ्टी, ये कितना हो जाएगा सिक्सटी। क्या ये आगे भी ऐसे ही ऐसे बढ़ता जाएगा इनफाइनाइट तक? आप दस तक दस को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करते करो या तो आता जाएगा, बिल्कुल आता रहेगा। तो ये होते हैं भाई साहब मल्टीपल। ये क्या होते हैं भाई साहब? मल्टीपल। अब अगर मैं आपसे बात करूं भाई साहब फैक्टर की, अगर मैं आपसे बात करूं भाई फैक्टर की, तो 10 का फैक्टर क्या होता है भाई साहब कि एक ऐसे नंबर्स जिनका डिवाइड इस 10 में पूरा पूरा चले जाए उसको बोलते हैं अपन मल्टीपल। जैसे मैं बात करूं 1 का डिवाइड जाएगा क्या, वो बिल्कुल आ, फैक्टर। 2 का डिवाइड जाएगा क्या, 2 का जाएगा, 5 का जाएगा क्या, जाएगा, और 10 का जाएगा क्या, बोले सर जाएगा। तो मुझे बताओ ये फिक्स हो गए क्या फैक्टर्स? बोले सर ये तो बिल्कुल फिक्स, ये तो फिक्स हो गए, लेकिन मल्टीपल फिक्स नहीं होते। मल्टीपल का मतलब होता है आप उसको मल्टीप्लाई करते जा रहे हो उस नंबर को किसी नंबर से, वो आपका नया नंबर बनाते जा रहा है। और फैक्टर्स क्या होते हैं भाई साहब, ऐसे नंबर्स होते हैं जिनका डिवाइड लगाया जाता है, जिसमें पूरा पूरा डिवाइड चला जाए उसको अपन बोलते हैं फैक्टर्स। अब ये दोनों बातें क्लियर हो गई क्या? देखो लीस्ट कॉमन मल्टीपल क्या होता है और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होता है, दोनों बातें आपको क्लियर हो जानी चाहिए। और मुझे पक्का भरोसा है कि आप सभी को बातें दोनों क्लियर हो चुकी है। क्लियर है क्या कहानी? बोले सर एकदम क्लियर है। तो ये होता है भाई साहब LCM और ये होता है भाई साहब HCF। कई लोगों को डाउट रहता है भाई साहब LCM जब निकालते हैं बोलते तो छोटा है कि छोटे से छोटी संख्या, लेकिन वो बढ़ जाती है, बड़ी नंबर आती है, ठीक है। बोलते हैं भाई साहब 10, आपको HCF निकालना हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो भाई यहाँ पे अपन मल्टीपल निकालें, किसी भी चीज़ को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़्यादा ही होगी ना भाई। फैक्टर का मतलब होता है तोड़ना, तो अपने आप ही छोटी हो जाएगी, इसलिए ध्यान रखना हमेशा LCM एक बड़ा नंबर आ जाता है और HCF क्या आता है, एक छोटा नंबर आता है, ये इसमें फर्क रहता है। लेकिन ये फर्क कौन समझ पाएगा, जिसको मल्टीपल और फैक्टर समझ में आएंगे। बात क्लियर? बोले सब एकदम क्लियर। मैंने कहा चलिए अब आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल बेसिक से आपको हर एक चीज, मतलब आपको कहीं और जाने की जरूरत महसूस ही नहीं होगी, इस तरह से मैंने आपको डिजाइन किया है हर चीज को। अब ये बहुत आसान टॉपिक है, लेकिन ये क्या करते हैं अपने माइंड में डाउट पैदा करता है, तो अपने डाउट नहीं रखने किसी तरह के। अब अपन बात कर लेते हैं भाई साहब LCM की और HCF की, ठीक है। दोनों चीजें निकालेंगे, HCF और LCM, ठीक है साहब। दोनों ही निकालना बताऊंगा मैं आपको, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैंने एक नंबर ले लिया भाई साहब 10 और 15, ठीक है, 10 एंड 15 नंबर ले लिया। अब देखो निकालने के बहुत सारे तरीके होते हैं, ठीक है। एक होता है भाई साहब आपको क्या करना है कि फैक्टराइज मेथड करना है, ठीक है। एक अपने दिमाग से भी सोच सकते हैं, तो हमें कंपटीशन के दृष्टिकोण से पढ़ना है कि भाई वहां पर अपने को कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अगर मैं आपसे बात करूं नंबर्स इधर भी 10 और इधर भी क्या ले रहा हूँ 15 ले रहा हूँ। एक ही नंबर क्यों लिया, क्योंकि यहाँ से एक प्यारा सा रिजल्ट मैं आपको निकाल के बताऊंगा बिल्कुल कनेक्टिंग तरीके से, जो आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। अगर मैं बात करूं इसके मेथड की, तो क्या करोगे आप कि 10 एंड 15 इन दोनों का LCM लेना चालू कर दो भाई साहब, ठीक है। फैक्टराइज करना चालू कर दो, 2 से 2 से काट लो सबसे पहले 5 बार, 2 से गया 15 ये रहेगा, ठीक है। और इधर काट लो भाई साहब 5 से 1, 5 से कितना आ गया 3, 2 इंटू फाइव इंटू थ्री कितना हो गया भाई साहब, आप बोलोगे इधर हो गया 10, इधर टेन इंटू थ्री कितना हो गया 30, यानी आपका LCM कितना आ गया 30। ये एक तरीका होता है जो बहुत ही पुराना तरीका है, लेकिन जब अपन सब कुछ भूल जाते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि भाई साहब इस तरीके को नहीं करना, जब अपन एग्जाम देने जाते हैं मान लो हमारा माइंड में क्लिक नहीं कर रहा है, तो भाई साहब इस तरीके को करने में कोई भी परेशानी नहीं है, कोई शर्म नहीं होनी चाहिए, अपने को आंसर आना चाहिए, ठीक है। बोले सर एकदम क्लियर। दूसरा तरीका कौन सा होता है भाई साहब वो भी बता दो। मैंने कहा दूसरा तरीका होता है भाई साहब, इसको आपको माइंड में सोचना है कि भाई साहब सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, वो सर 15 है। इसका टेबल बोलना चालू करो, 15 वन जा 15, अब यहाँ पे दो ही नंबर लिए, हो सकता है आपका तीन नंबर आ जाए, उससे हमें घबराना नहीं है, ठीक है। तो अगर मैं आपसे बात करूं भाई साहब, आपको यहाँ पे क्या करना है, टेबल बोलना है जो सबसे बड़ा नंबर है उसका। 15 का टेबल बोला, 15 वन जा 15, 15 में 10 का पूरा पूरा डिवाइड जाता है, बोले सर नहीं जाता, यानी LCM नहीं हो सकता। 15 टू जा 30, अब 30 में 10 का डिवाइड जाता है क्या सर? बिल्कुल जाता है, यानी आपका LCM कितना आ गया सर? 30 आ गया। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ध्यान रखना है इस तरह से, लेकिन कई बार हम फंस जाते हैं, बड़ा नंबर आ जाता है, तो हमें ये भी पता होना चाहिए। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर। मैंने कहा चलो अब HCF भी देख लेते हैं। मैंने कहा आ जाओ फिर HCF भी देख लेते हैं। देखो HCF अपन देखने जा रहे हैं 10 और 15 का, ठीक है। बोले सर आ जाओ, सबसे पहले इसको फैक्टराइज कर लेते हैं। बोले सर कर लो फैक्टराइज, यानी टू इंटू फाइव, यही उसके फैक्टर होंगे, इंटू वन, यही तो होता है फैक्टर। इधर कितने हो जाएंगे? बोले sir three into five into one. बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर है, फैक्टराइज मेथड हो गया। बोले सर बिल्कुल समझ में आ रहा है। अब इनमें से जो कॉमन आता है, जो कॉमन आता है भाई साहब, कॉमन क्या आ रहा है? बोले सर कॉमन आ रहा है टू और थ्री आ रहा है क्या? बोले सर नहीं आ रहा। मैंने कहा वन आ रहा है क्या? बोले सर वन आ रहा है। और फाइव आ रहा है क्या? बोले सर बिल्कुल फाइव आ रहा है। दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, फाइव इंटू वन, और यही क्या हो गया हमारा L C S C F हो गया। यही क्या हो गया हमारा भाई साहब HCF हो गया। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर। मैंने कहा कोई दुख दर्द परेशानी? बोले सर किसी प्रकार की कोई दुख दर्द परेशानी नहीं। अब देखो ध्यान से देखो, LCM कितना आ रहा है सर? थर्टी आ रहा है। HCF कितना आ रहा है? फाइव। मैं यही तो कह रहा था कि HCF हमेशा बड़ा नंबर आता है और HCF क्या आता है? हमेशा छोटा नंबर आता है। और हमें कंफ्यूजन जिंदगी भर यही रहता है कि ऐसा हो क्यों रहा है, because इसका फुल फॉर्म होती है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, सबसे छोटा, इसका होता है हाईएस्ट, लेकिन ये हाईएस्ट कभी आता ही नहीं। तो भाई दोनों में फर्क है, ये फैक्टर्स हैं और ये क्या है आपका मल्टीपल है। बात क्लियर है? बोले सर एकदम क्लियर। मैंने कहा चलो फिर आगे बढ़े। बोले सर बिल्कुल आगे बढ़ो। बोले सर ये अगर HCF में कुछ बड़े नंबर्स आ जाते हैं तो हम क्या करें, हमको क्या ऐसे ही करना है क्या? मैंने कहा बिल्कुल ऐसे नहीं करना है, आपको कैसे करना है मैं आपको समझाता हूँ, देखो ध्यान से देखना। जैसे मान लो अगर मैं आपसे बात करूं भाई साहब कि आपके पास नंबर आ गया 520, इधर आ गया 550, ठीक है, ये आपके पास एक नंबर आ गया। अब भाई साहब एक तो होता है इसका डिवाइड लगाना कि आप इनका डिवाइड लगाओ। जैसे अपन बात करें, जैसे मेरे 10 और 15 की अगर मैं बात करूँ आपके सामने सारे मेथड्स देखेंगे अपन और मैं आपको क्वेश्चंस भी कराऊंगा। तो आपको देखो क्या करना है, सबसे पहले डिवाइड लगाना है। 10 का डिवाइड लगाया 15 में, ठीक है, लगाते हुए चलना है। कितनी बार गया? वन टाइम्स, कितना आ गया सर 10, रिमाइंडर कितना बचा 5, और 5 का डिवाइड लगाना है जो बचा हुआ नंबर है उसमें 10 में डिवाइड लगाया कितनी बार जा रहा है 2 बार, कितना आ गया सर 10, कोई रिमाइंडर बच रहा है क्या? नहीं बच रहा है, यानी आपका HCF कितना हो गया 5। एक ये तरीका होता है आपका कौन सा डिवाइड मेथड, लेकिन हम इनका यूज क्यों नहीं करेंगे वो भी समझाऊंगा और हमें कैसे करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। अब जैसे बड़ा क्वेश्चन आ गया, अब बड़े क्वेश्चन में आप डिवाइड लगाओगे, 3 नंबर आ गए, 4 नंबर आ गए, फिर कितनी बार डिवाइड लगाओगे भाई, कब तक उसको करते रहोगे, बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। आपको क्या करना है आप ध्यान से देखो, जैसे अगर मैं इसी क्वेश्चन इसी से समझाता हूँ आपको, ठीक है, मैं आपको यहीं से समझा देता हूँ बहुत ढंग से, एक ही क्वेश्चन में खत्म कर देंगे अपन सारी कहानी। 10 और 15 में ही पूरा HCF LCM खत्म हो जाएगा थ्योरी। या इन दोनों का डिफरेंस देखो 5, क्या इस डिफरेंस से इसमें पूरा पूरा डिवाइड जा रहा है? बोले सर बिल्कुल जा रहा है। क्या इस डिफरेंस से इसमें पूरा पूरा डिवाइड जा रहा है? बोले सर बिल्कुल जा रहा है। तो भाई साहब ये डिफरेंस ही क्या हो गया आपका HCF हो गया। बात क्लियर है, यही HCF आया था क्या? बोले सर बिल्कुल आया था।
अब यहाँ देखो भाई साहब डिफरेंस कितना है, सर डिफरेंस आ रहा है इसका थर्टी आ रहा है। मैंने कहा कितना आ रहा है भाई साहब, थर्टी आ रहा है। क्या थर्टी का इसमें पूरा पूरा डिवाइड जाएगा क्या? बोले सर नहीं जाएगा, क्योंकि देखो जीरो से जीरो कट जाएगा और थ्री का डिवाइड कब जाता है किसी नंबर में, जब वो नंबर का जो सम होता है वो थ्री से पूरा पूरा डिवाइड हो जाए। फाइव और टू कितना हो रहा है, सेवन, नहीं जाता भाई साहब थ्री का डिवाइड फाइव और फाइव कितना हो रहा है, टेन, नहीं जाता। यानी हम इसको फर्दर और कैसे लिख सकते हैं सर, इसको लिख सकते हैं थ्री इंटू टेन, सर बिल्कुल लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब मुझे समझाना थ्री का डिवाइड तो इसमें बिल्कुल जाने वाला ही नहीं है, क्योंकि अभी भी बताया था क्या टेन का डिवाइड जाएगा क्या? बोले सर बिल्कुल जाएगा, यानी हमारा जो HCF आ गया कितना आ गया, टेन आ गया। बात समझ पा रहे हो क्या? इतना आसान होता है, अगर ये कंसेप्ट आपको समझ में आ गया ना तो आपके जीवन के न्यारे न्यारे होने वाले हैं। बात क्लियर है? बोले सर एकदम क्लियर, एक एग्जाम्पल और करा दो। मैंने कहा एक एग्जाम्पल और करा देता हूँ आपको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैंने, आप बोलोगे सर आपने दो दो वाले कराए, तीन वाला करा दो, मैंने कहा लो साहब टू वन सिक्स, इधर कर लो आपका टू एट्टी एट, ठीक है, इधर कर लो आपका सेवन ट्वेंटी, तीन नंबर्स लिख लिए, ठीक है। अब आप बोलो सर इसको कैसे करें, मैंने कहा वही प्रोसेस है, आप ले लो डिफरेंस। अब डिफरेंस देखो सबसे छोटा वाला डिफरेंस लेना, उससे ज़्यादा इजी पड़ जाएगा आपके लिए, ठीक है। यहाँ पर डिफरेंस लो, देखो एट में से सिक्स गया कितना बचा सर, टू बचा, और एट में से वन गया कितना, सेवेंटी टू आपका क्या आ गया सर, डिफरेंस आ गया। मैंने क्या बोला था, सेवेंटी टू का अगर डिवाइड जा रहा है, अगर डायरेक्ट आपके डिफरेंस का डिवाइड जा रहा है तो वही आपका HCF होगा, ऐसा नहीं होता है उसके किसी फैक्टर का डिवाइड जा रहा है तो वो आपके HCF होता है। अब अगर डिवाइड लगा दे, देखते हैं इधर कितना आ जाएगा सर, थ्री टाइम्स हो रहा है, वो सर बिल्कुल हो रहा है। इधर कितना हो रहा है सर, फोर टाइम्स हो रहा है, वो सर बिल्कुल हो रहा है। इधर कितना हो रहा है सर, टेन टाइम्स हो रहा है, मैंने कहा बिल्कुल हो रहा है, यानी आपका HCF कितना आ गया, सेवन ट्वेंटी is your HCF हो गया। बात क्लियर है यहाँ तक? बोले सब एकदम क्लियर है, छोटी छोटी बातें एकदम क्लियर हो गई। बोले सर एकदम क्लियर हो गई। मैंने कहा चलो एक बार वापस से मैं आपको एक नई दुनिया में लेकर जाता हूँ जिसको अपन पहले से पढ़ चुके हैं, एक बार वापस से कर रहे हैं। बोले सर क्यों? मैंने कहा देखते हैं अभी। देखो मैंने आपसे बात करी थी टेन एट फिफ्टीन की, ठीक है, इसका अपने को निकालना है LCM। LCM मैंने आपको निकाल के बताया था भाई साहब कितना आ रहा था सर, इनका LCM आ रहा था थर्टी आ रहा था, हाँ या ना? मैंने कहा बिल्कुल अच्छी बात है। और टेन एंड फिफ्टीन इन्हीं का अपन ने HCF निकाला था, बोले सर बिल्कुल निकाला था। मैंने कहा कितना आ रहा था? आप बोले सर फाइव आ रहा था। बोले सर वापस से क्यों लिखा है? मैंने कहा हर एक चीज़ का एक रीज़न होता है, बिना रीज़न इस दुनिया में कोई भी काम नहीं होते हैं। ध्यान से सुनना, ये जो पैटर्न मैं आपको समझाने जा रहा हूँ, ये जो टाइप मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये जो आपको तरीका मैं बताने जा रहा हूँ, ये कंसेप्ट जो आपको समझाने जा रहा हूँ, इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बनते हैं, बनते आए थे, बनते हैं और बनते रहेंगे, और बहुत ईजी कंसेप्ट है। अच्छा मुझे बताना, अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देता हूं HCF into LCM को, अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूं HCF into LCM, HCF into क्या कर रहा हूं भाई साहब, मैं LCM कर रहा हूं, ठीक है। देखना जरा कितना हो रहा है, बोले सर ये हो रहा है HCF कितना है सर फाइव है और LCM कितना है सर थर्टी। मैंने कहा कितना हो रहा है भाई साहब बताना, सर वन फिफ्टी हो रहा है। अच्छा वो नंबर कितने थे, वो सर नंबर्स को मल्टीप्लाई करो ten into fifteen, sir ten into fifteen numbers थे, यानी कितना हो रहा है भाई साहब ये भी वन फिफ्टी आ रहा है। यानी मैं क्या बोल सकता हूँ भाई साहब ये दोनों इक्वल हैं क्या? बोले सर दोनों ही इक्वल हैं। यानी मैं क्या बोल सकता हूँ प्यारे कि दो नंबर्स के जो आपके HCF और LCM का मल्टीप्लीकेशन होता है ये हमेशा क्या रहता है आपके इक्वल रहता है उन दोनों नंबर्स के मल्टीप्लिकेशन के। फर्स्ट नंबर हो गया और ये आपका सेकंड नंबर हो गया, और इस पर धड़ल्ले से कई सारे क्वेश्चन एज it is बन के आते हैं और मुझे पक्का भरोसा है कि आज के बाद आप इन चीज़ों को कभी नहीं भूल सकते। अब मैं चाहता तो मैं आपको डायरेक्ट ये रिजल्ट लिखवा देता, कई लोग लिखवाते भी है, लेकिन मैंने आपको पूरा एक ढंग से समझाया है ऐसा क्यों होता है, क्योंकि मैथ्स के अंदर भाई साहब कंसेप्ट को जानना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बजाय क्वेश्चन को पैटर्न समझने के कि भाई साहब ये क्वेश्चन को टाइप किया गया इसको ऐसे उड़ा तो नहीं, कंसेप्ट को समझो, एक एक चीज़ पकड़ो, आपकी चीज़ें एकदम आसान होने वाली हैं। ठीक है, क्लियर है क्या? तो ये एक छोटे से कंसेप्ट थे किसके भाई साहब आपके HCF और LCM के, और उम्मीद करता हूं कि आपको यहाँ तक एकदम कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आप बोलोगे सर आपने सब कुछ समझा दिया, इनकी डेफिनेशन भी बता दो। मैंने कहा बोल के तो मैंने बताई दी, अब लिखूंगा तो टाइम वेस्ट होगा और आपको मेरी राइटिंग पसंद भी नहीं आएगी, तो मैंने आपके लिए टाइप करवा के रखी है ताजी ताजी एकदम बढ़िया राइटिंग में। LCM क्या अभी मैंने बताया था, वह छोटी से छोटी संख्या जो दी गई प्रत्येक संख्या को पूर्णतः विभाजित करती है, बिल्कुल ठीक है, द्वारा पूर्णतः विभाजित होती है, क्या कहलाती है भाई साहब आपका LCM कहलाती है। ठीक है, बोले सर एकदम बढ़िया। HCF क्या होता है, किन्हीं संख्याओं का HCF वह बड़ी से बड़ी संख्या है जो इन संख्याओं को पूर्णतः विभाजित करती है, HCF कहलाती है। और मैंने आपको समझा दिया कि HCF हमेशा छोटा क्यों आता है और LCM हमेशा बड़ा क्यों आता है, क्योंकि वो मल्टीपल होता है। ये क्या होता है भाई साहब आपका फैक्टर होता है। क्लियर कहानी? बोला सर एकदम क्लियर। मैंने कहा चलो क्वेश्चंस करते हैं कुछ क्वेश्चंस, आज वाले क्वेश्चंस बहुत ईजी रहेंगे, ठीक है, और ये बहुत बड़ा टॉपिक है नहीं, दो क्लास में टॉपिक खत्म हो जाएगा। ठीक है, आ जाओ साहब। 18, 24 और 30। अब ये क्वेश्चन देखो करवाने लायक तो नहीं है, लेकिन हम सीख रहे हैं तो हमें हर एक छोटा स्टेप करना चाहिए। ठीक है, हमें घबराना नहीं चाहिए। 18, 24 और 30। अब मैंने आपको बता रखा है भाई साहब जैसा आपका मन करे। अब इनमें सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? बोले सर 30 है। हमें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू पर जाना है तो हम उसी तरीके से सॉल्व करेंगे। 30 सबसे बड़ा नंबर है, बोले सर बिल्कुल सबसे बड़ा नंबर है। मैंने कहा टेबल बोलो, 31 जा 30 नहीं जाता, 18 24 का, 2 जा 60 नहीं जाता, 3 जा 90 नहीं जाता, ये इधर कितना हो जाएगा भाई साहब 360, 30 इंटू सिक्स करो, 30 इंटू फाइव कितना होता है 30, 150, 30, अच्छा ये 360 हो जाएगा ना, 360, 360 में जाएगा भाई साहब डिवाइड, 18 का भी जाएगा, 24 का भी जाएगा और किसका जाएगा भाई साहब 30 का भी जाएगा, यानी इसका LCM कितना आ जाएगा 360 आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब आपका मन करता है सर हमें ऐसे नहीं करना है, तो भाई मैंने आपको बताया ना कि हमें किसी मेथड को करने में कोई शर्म महसूस नहीं करनी है, आप उस तरीके से भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। इसको क्या करो फैक्टराइज कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। बात क्लियर है ना? तो सर एकदम क्लियर। मैंने कहा चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 21, 26, 91 और 117 का आपको क्या निकालना है? बोले सर इनका निकालना है, हमें मैसे पे निकालना है। अब मैंने आपको एक तरीका बता रखा है, बोले सर कौन सा बता रखा है बताओ फिर से। मैंने आपको बता रखा है या तो आप डिवाइड लगाओ भैया, ठीक है, बोले सर डिवाइड नहीं लगाएंगे। मैंने कहा क्यों नहीं लगाओगे? देखो मैंने आपको फैक्टर्स बता दिए, ठीक है, मैंने आपको डिवाइड बता दिया और मैंने आपको एक बहुत प्यारा सा तरीका ही बताया था कि भाई साहब यहाँ पर डिफरेंस ले लो, सबसे कम जो डिफरेंस है ना वो ले लो। तो भाई इन दोनों में डिफरेंस कितना आ रहा है सर, 91 और 117 में 26 का डिफरेंस आ रहा है, 26 का डिफरेंस आ रहा है। बोले सर बिल्कुल आ रहा है।
लेकिन 26 का डिवाइड इसमें जा रहा है क्या? बोले सर जा रहा है, लेकिन इन दोनों में नहीं जाएगा। मैंने कहा क्यों नहीं जाएगा, ये सब इवन नंबर है और लास्ट में ऑड नंबर तो आ ही नहीं सकता। बोले सर बिल्कुल नहीं आ सकता। यानी मैंने आपको बताया था भाई साहब क्या, बोले सर एक चीज समझाई थी, इनका कोई मल्टीपल होगा टू इंटू थर्टीन भी तो लिख सकते हैं इसको। बोले सर बिल्कुल लिख सकते हैं। अब देखो टू का डिवाइड क्यों नहीं जाएगा? बोले सर ये वापस से क्या है, इवन नंबर से, ये आपके ऑड नंबर से, तो बचा क्या थर्टीन। क्या थर्टीन का डिवाइड ट्वेंटी सिक्स में पूरा पूरा जाता है? बोले साहब बिल्कुल जाता है। क्या थर्टीन का डिवाइड नाइनटी वन में जाता है? बोले सर बिल्कुल जाता है। क्या थर्टीन का डिवाइड वन वन सेवन में जाता है? बोले सर बिल्कुल जाता है। यानी आपका LCM कितना हो गया, थर्टीन हो गया। अब देखो ये कितना बढ़िया कंसेप्ट आपके सामने आया है। इस तरीके से क्वेश्चंस को करोगे तो LCM HCF बहुत जल्दी आपका सॉल्व हो जाएगा। बढ़ते हैं एक और क्वेश्चन करते हैं भाई साहब ऐसा 135, 165, 180 का आपको HCF निकालना है। अब देखो आप चाहो तो क्या करो भाई साहब, आप चाहो तो डिवाइड लगाओ और आप चाहो तो जैसा मैंने बताया वैसा करो। एक बार मेरे तरीके से करो, अपने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन को सॉल्व करो। इन दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है सर, 15 आ रहा है। अब सबसे पहले देखो इस डिफरेंस का ही पूरा पूरा डिवाइड जा रहा है, तो भाई साहब यही हमारा क्या होने वाला है, HCF होने वाला है। तो भाई कितना बार जा रहा है सर, नाइन बार ये जा रहा है, इधर कितनी बार जा रहा है सर, इधर जा रहा है इलेवन टाइम्स, इधर कितनी बार जा रहा है ट्वेल्व टाइम्स। मैंने कहा ये लो साहब पूरा पूरा डिवाइड जा रहा है, यानी आपका HCF कितना हो गया, फिफ्टीन हो गया। बात क्लियर ना? हर एक छोटी बात, हर एक छोटी चीज, हर एक छोटा जो समझाए मैंने, हर एक चीज आपको छोटी से छोटी चीज वो आपके एग्जाम में काम आएगी भाई साहब। ध्यान से सुनना, एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ठीक है। टाइप नंबर सेकंड, इस तरह के क्वेश्चंस आपने कई बार एग्जाम में अंदर देखे होंगे, कई बार पूछे जाते हैं और हम कंफ्यूज हो जाते हैं भाई साहब इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करें। टू बाई फाइव नॉर्मल नंबर तो हमें समझ में आ जाता है, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें वो भी अपन देख लें। थ्री बाई टेन, इधर कितना हो जाएगा भाई साहब, फोर बाई फिफ्टीन। ध्यान से समझना प्यारे बालक बालिकाओं, या तो आपसे पूछेगा LCM या आपसे पूछेगा HCF, दो ही चीज पूछेगा, आपके फ्रैक्शन है। जब भी आपसे LCM पूछे या HCF पूछे तो आपको दो ही बातें ध्यान रखनी है। जब वो आपसे LCM पूछेगा जो आपका न्यूमरेटर होंगे यानी जो आपका अंश होगा उसका क्या निकालोगे आप, LCM निकालोगे, ठीक है। जब वो आपसे क्या पूछे, LCM पूछे, और जब आपका डिनोमिनेटर होगा यानी जो आपका हर होगा उसका क्या निकालोगे आप, HCF निकालोगे। ये कब है, जब आपसे LCM पूछे, LCM पूछे, दोनों का अलग अलग सीन है भाई साहब, एक जैसा सीन नहीं है, ठीक है। कहीं दोनों में चिपका के जो सर ने यही बोला था, सर ने ये नहीं बोला था, सर ने ये बोला था कि जो पूछ रहा है हमें उसका क्या निकालना है, उसके जो न्यूमरेटर है उसका LCM निकालना है अगर LCM पूछ रहा है, और डिनोमिनेटर का अपन HCF निकालेंगे अगर HCF आपसे पूछ रहा है। तो टू, थ्री और फोर का अगर मैं LCM निकालना चाहूँ कितना आ जाएगा सर, ट्वेल्व आ जाएगा। और फाइव, टेन एंड फिफ्टीन का HCF निकालना चाहूँ तो कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, यानी कितना आंसर आ जाएगा twelve by five, option number C. In questions को देख के बिल्कुल भी घबराना नहीं है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखो एक अपन ने HCF निकाल लिया, एक निकालेंगे अपन एलसी, एक अपन ने LCM निकाल लिया, एक निकालेंगे भाई साहब अपन HCF। बोले सर बिल्कुल निकालते हैं, ठीक है। थर्टी बाई ट्वेल्व, बोले सर एकदम बढ़िया। नाइन बाई फोर, बोले सर एकदम बढ़िया। और फिफ्टीन बाई एट, बोले सर एकदम बढ़िया। मैंने कहा चलो फिर अब देखो यहाँ पर क्या है, पूछा क्या है, बोले सर HCF पूछा है। HCF पूछे तो आपको न्यूमरेटर का क्या निकालना है, बोले सर एससी न्यूमरेटर का HCF निकालना है और डिनोमिनेटर का क्या निकालना है भाई साहब, आपको LCM निकालना है। यानी अंश का क्या निकालना है भाई साहब, अंश का निकालना है HCF और हर का क्या निकालना है भाई साहब आपको LCM। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर, हर एक चीज लिख दी है मैंने आपके सामने। तो 39 एंड 15 का अगर आपको HCF निकालना है तो भाई साहब क्या आएगा सर, 3 आएगा, यानी ऊपर का लिख देता हूं 3। और 12, 4 एंड 8 का जो LCM आएगा कितना आएगा, 24 आएगा। क्या आपको नजर आ रहा है सर? नजर नहीं आ रहा, यानी ये और कट रहा है, किससे कट रहा है, 3 से कट रहा है, यानी 1/8। क्या ये नजर आ रहा है क्या? बोले सर बिल्कुल नजर आ रहा है। मैंने कहा यही हमारे इस क्वेश्चन का एकदम करेक्ट आंसर हो चुका है। बात क्लियर है? बोले सर एकदम क्लियर। मैंने कहा चलिए आगे बढ़ते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला टाइप, दो संख्याएं का HCF 8 और LCM 48 है, उनमें से एक नंबर 24 हो, दूसरा नंबर क्या होगा? देखो मैंने आपको बताया था ना एक कंसेप्ट, और इस पे बहुत जबरदस्त क्वेश्चन आते हैं। नहीं पता कंसेप्ट तो भाई बहुत टिपिकल क्वेश्चन है, और पता है तो सेकंड्स में क्वेश्चन खत्म है। बताया था भाई साहब HCF, एक बार लिख देता हूं HCF into LCM, एक ही बार लिख रहा हूं बस, ठीक है, बार बार नहीं लिखूंगा, मैंने आपको समझा दिया। Into LCM is equal to बराबर क्या होता है, फर्स्ट नंबर फर्स्ट इंटू क्या आता है आपके सेकंड आता है, यही होता है क्या? बोले सर बिल्कुल यही होता है। मैंने कहा चलिए फिर HCF कितना है सर, 8 है, LCM कितना है सर, 48 है, फर्स्ट नंबर कितना है 24 है, सेकंड नंबर आपसे पूछ रहा है, देखो 24 से कितनी टाइम्स सर, 2 टाइम्स जा रहा है, इधर कितना हो गया सर 16 आ गया। अब देखो इससे आसान क्वेश्चन है क्या? तो सर बिल्कुल इससे आसान क्वेश्चन नहीं है। क्यों नहीं है भैया? क्योंकि कंसेप्ट बहुत स्ट्रॉन्ग है आपका, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, सेम टू सेम डिट्टो वैसा क्वेश्चन है, ट्राई करना है, वीडियो को पॉज करना है, अब आपको खुद से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। क्वेश्चन भाई साहब बोल रहे हैं दो नंबर्स का एस LCM दे रखा है 1250 और HCF दे रखा है 40, उनमें से एक नंबर 250 है तो दूसरा नंबर क्या होगा? चलो साहब निकाल लेते हैं 1250। अब तो हमें पता है 1250 इंटू क्या कर देंगे 40, LCM इंटू HCF कर देंगे। पहले नंबर है 250, सेकंड नंबर को मान लेते हैं भैया एक्स, काट पीट देते हैं 0 से 0, 25 से कितनी टाइम सर 5 टाइम्स जा रहा है, और 5 इंटू फोर्टी कितना हो गया 200, यानी वो नंबर कितनी आ गई भाई साहब 200 आ गई। ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया, सी हो गया। क्लियर है क्या कहानी? और इस तरह के क्वेश्चन केवल केवल आपके रेलवे वगैरह एग्जाम्स में नहीं, एसएससी सीजीएल तक में पूछे गए थे, रिसेंटली पूछे गए थे इसी पैटर्न पर, और ये बहुत पुराना पैटर्न है और फेवरेट पैटर्न है हर एग्जामिनर का, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, दो संख्याओं का LCM उनके HCF का फोर टाइम्स है तथा LCM और HCF का सम दे रखा है 125। तो एक नंबर आपको बोल रखा है कि एक नंबर 100 है, दूसरा नंबर क्या होगा। अब देखो क्वेश्चन वही है, मैंने बोला ना क्वेश्चन डायरेक्टली अगर ऐसा नहीं आ रहा तो कुछ घुमा फिरा के आएगा। अब इस क्वेश्चन को आपको खुद से ट्राई करने की कोशिश करनी है कि भाई इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जा सकता है। देखो अगर अपन बात करें, हमारे पास कोई नंबर गिवन नहीं है, ठीक है, लेकिन आपको बोल रखा है ये तो LCM हो गया और ये हो गया भाई साहब आपका HCF हो गया, ठीक है। HCF और LCM में दे रखा है कि भाई साहब अगर इसको अपन x मानते तो ये कितना हो रहा है, 4x हो रहा है, ठीक है साहब। उसने बोल रखा है कि LCM HCF का फोर टाइम्स है और LCM और HCF का सम दे रखा है 125। मैंने कहा लो साहब सम कितना हो गया, 5x हो गया और इसकी वैल्यू कितनी है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 125 है। तो भाई साहब वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 25 आ जाएगी। यानी हम बोल सकते हैं एक नंबर कितना आ जाएगा, LCM कितना आ जाएगा भाई साहब, LCM आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई कर दो ना, 25 इंटू फोर कर दो, कितना आ जाएगा भाई साहब, 25 इंटू फोर करेंगे तो 100 आ जाएगा। इधर कितना आ जाएगा, HCF कितना आ जाएगा सर, 25 आ जाएगा, ठीक है साहब। अब देखो क्वेश्चन किसमें चेंज हो गया, हमारे पास LCM आ गया, हमारे पास HCF आ गया, हमारे पास एक नंबर है, तो भाई इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन किसके इक्वल होगा, फर्स्ट और सेकंड नंबर के मल्टीप्लीकेशन के इक्वल होगा, यानी 100 से 100 क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, आंसर कितना आ गया 25। अब इसमें एक स्टेप उसने और ज्यादा करा दी, तो ऐसा कौन सी किताब में लिखा हुआ है कि हम एक स्टेप ज्यादा नहीं देंगे भाई साहब, ऐसा संविधान के किसी भी आर्टिकल में नहीं लिखा हुआ कि जो ऐसा पढ़ाया था उसको सिंपल पे ही देंगे, थोड़ा सा घुमाएंगे नहीं क्वेश्चंस को, क्वेश्चन घूमते हैं लेकिन कंसेप्ट बढ़िया तो निपटा देते हैं अपन, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, type number four ratio based question है, दो नंबर्स हैं थ्री रेशो फाइव के रेशो में तथा उनका LCM दे रखा है वन टू ट्वेंटी फाइव, छोटा नंबर क्या होगा। देखो साहब अब हमारे पास नंबर्स नहीं है तो अपन नंबर्स लेते हैं थ्री एक्स, दूसरा हो गया सर फाइव एक्स, ठीक है। सबसे पहले हमें गिवन क्या है उसके बारे में डिवाइड करते हैं। भाई साहब क्या डिपेंड है सर, हमें गिवन है भाई साहब LCM गिवन है, ठीक है। LCM कितना हो जाएगा सर, LCM हो जाएगा, अब देखो फिफ्टीन एक्स स्क्वायर मत कर देना भाई साहब LCM को, LCM को 15x square मत कर देना। इसको अगर मैं लिखूंगा तो ऐसे लिखूंगा ना 3 इंटू एक्स फैक्टर्स में, इसको कैसे लिखूंगा 5 इंटू एक्स। कई लोग क्या करते हैं जल्दबाजी कर देते हैं, 3 इंटू फाइव कर देंगे 15 और इसको एक्स स्क्वायर भी कर देंगे। देखो यहाँ पर कॉमन क्या आ रहा है, बोले सर एक्स आ रहा है, यहाँ कितना आ रहा है सर 15, ये उसका LCM आएगा क्या नहीं आएगा, सब बिल्कुल आएगा। तो भाई यही तो करना है एग्जाम के अंदर, अपना दिमाग लगाओगे तो जीवन में क्या हो जाएगा, आपको परेशानी आ जाएंगी। तो LCM कितना आ गया फिफ्टीन एक्स और इसके अकॉर्डिंग कितना है 225 है, तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई सर 15 आ गई। और क्वेश्चन ने आपसे पूछा है छोटा वाला नंबर कौन सा, छोटा नंबर कौन सा सर 15 है, फिफ्टीन इंटू थ्री कर दिया कितना आ गया 45। चलो साहब आंसर आ गया ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है क्या कहानी? बोले सर एकदम क्लियर। मैंने कहा चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। दो नंबर्स थ्री रेशो फोर के रेशो में तो उनका LCM 84 है, तो बड़ा नंबर आपको फाइंड आउट करना है। अब ये क्वेश्चन जल्दी से जल्दी आपको खुद से सॉल्व करना है भाई साहब। कैसे सॉल्व करेंगे, मैंने कहा देखो इधर डायरेक्ट कर लेते हैं अपन, थ्री और फोर कितना हो जाएगा ट्वेल्व एक्स, ठीक है, ये LCM आ गया, इसके अकॉर्डिंग कितना हो गया सर 84, तो कितना आ गया सर सेवन आ गया। बड़ा नंबर आपसे पूछ रहा है सेवन इंटू फोर कर दिया ट्वेंटी एट, ये आपके क्वेश्चन का आंसर आ गया। जिस क्वेश्चन में टाइम नहीं लग रहा है वहां जबरदस्ती टाइम देने की जरूरत नहीं है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, तीन नंबर फोर सिक्स और नाइन के रेशियो में तथा उनका HCF दे रखा है सेवन। तो आपसे पूछ रहा है छोटी और बड़ी संख्या के बीच का डिफरेंस क्या होगा। अब देखो यह अपन से किसकी बात कर रहा है, ये बात कर रहा है भाई साहब आपसे HCF की बात कर रहा है। तो अपन अगर अपन इसको लिखना चाहें तो फोर सिक्स और नाइन इस रेशियो में है क्या? बोले सर बिल्कुल इस रेशियो में है। अगर आपको नंबर्स निकालने और HCF की बात कर रहा है ना, तो HCF जो गिवन होता है ना उससे डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दो भाई साहब, आपके सामने वो नंबर्स आ जाएंगे। यानी सेवन इंटू फोर कर दो कितना आ जाएगा सर, ट्वेंटी एट आ जाएगा, ठीक है। इंटू इधर कर दो भाई साहब कितना आ जाएगा सर, इधर आ जाएगा फोर्टी टू, इधर कितना आ जाएगा भाई साहब सिक्सटी थ्री। लेकिन आपसे नंबर्स तो पूछे ही नहीं थे, नंबर्स तो पूछे ही नहीं थे। आपसे क्या पूछा था, छोटे और बड़े नंबर का डिफरेंस। तो छोटे और बड़े नंबर का डिफरेंस कितना है सर, फाइव यूनिट, और हमारे पास वैल्यू कितनी है सेवन है, सेवन इंटू फाइव कर दो कितना आ जाएगा थर्टी फाइव। ये हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। तो HCF और LCM में रेशियो गिवन होता है तो इस तरह से थोड़ा सा डिफरेंस होता है दोनों क्वेश्चन को सॉल्व करने का। क्लियर है क्या? HCF वाला आता है तो बहुत ज्यादा इजी हो जाता है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये लो साहब, अब ये क्वेश्चन आ गया आपके सामने, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को कैसे ट्राई करोगे? क्वेश्चन तो वही है ना प्यारे जो अपन रेशो वाले कर रहे हैं, लेकिन इसमें क्या गिवन है, थोड़ा सा कंसेप्ट थोड़ा सा चेंज कर दिया, क्वेश्चन को थोड़ा सा मोल्ड कर दिया, मॉडिफाई कर दिया, घुमा दिया। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, दो नंबर्स थ्री रेशो फोर के रेशो में है, वह उनके HCF, LCM और HCF का मल्टीप्लीकेशन दे रखा है भाई साहब कितना, ट्वेंटी ट्वेंटी एट। ओके, तो नंबर्स का योगफल, ओ हो हो भाई साहब, दो नंबर्स किसमें, थ्री और फोर के रेशो में, तो फर्स्ट नंबर ये हो गया भाई साहब एंड सेकंड नंबर ये हो गया, ठीक है। ये नंबर हो गया थ्री एक्स, इधर हो गया भाई साहब फोर एक्स। बात क्लियर? बोले सर एकदम क्लियर। मैंने कहा कोई दुख दर्द परेशानी? बोले सर बिल्कुल नहीं है। अगर मैं इनकी बात करूं LCM की, तो LCM कितना आ जाएगा भाई साहब, LCM इधर लिख देते हैं, ठीक है। LCM कितना आ जाएगा सर, ट्वेल्व एक्स आ जाएगा। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। तो HCF कितना आ जाएगा भाई साहब, HCF कितना आ जाएगा, बोले सर HCF आ जाएगा, इसका एक्स आ जाएगा। बात क्लियर? बोले सर एकदम क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। हमने LCM निकाल लिया, हमने HCF निकाल लिया, एक एक चीज को पढ़ना है, आगे बढ़ना है। क्वेश्चन ने बोला उनका मल्टीप्लीकेशन किस किस का, LCM और HCF का। LCM और HCF का मल्टीप्लीकेशन कितना रहा सर, ट्वेल्व, हाँ ट्वेल्व, इधर कितना आ जाएगा भाई साहब ट्वेल्व, और इधर कितना आ जाएगा x square is equal to कितना हो जाएगा भाई साहब टू जीरो टू एट। बात क्लियर है क्या? बोले सर एकदम क्लियर है। अब अपने को क्या करना है भाई साहब, अपने को एक ही काम करना है, काटना है पीटना है, ठीक है। ट्वेल्व से काटो, ट्वेल्व बन जा कितनी बार सर, ट्वेल्व बन जा, ठीक है, ट्वेल्व बन जा, फिर कितना बच गया सर, इधर बच गया एट्टी टू, यानी ट्वेल्व सिक्स, और इधर कितना हो जाएगा नाइन, वन सिक्सटी नाइन, यानी एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई भाई साहब, वन सिक्सटी नाइन आ गई। तो भाई मेरे एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, एक्स की वैल्यू आ जाएगी थर्टीन, आ गई क्या थर्टीन। अब आपसे पूछ रहा हूँ नंबर्स का योगफल क्या होगा। अब तो क्वेश्चन खत्म हो गया, यहाँ तक ही तो क्वेश्चन था। अब नंबर्स का योगफल कितना है सर, थ्री और फोर कितना हो गया सेवन एक्स, और एक्स की वैल्यू कितनी है सर थर्टीन है, तो इधर कितना हो जाएगा सेवन इंटू थर्टीन कर दो, कितना आंसर आ जाएगा नाइनटी वन हमारे क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। और ये कहाँ नजर आ रहा है सर, ऑप्शन नंबर ए में नजर आ रहा है। आज के जो क्वेश्चन है ना वो इजी हैं। रीजन क्या है, हम बेसिक्स पढ़ रहे हैं और अच्छे से जो नॉर्मल क्वेश्चन जो पूछे जा रहे हैं उनको अपन सॉल्व कर रहे हैं। कल जब अपन मिसलिनियस क्वेश्चंस करेंगे, मैंने आपको बताया ना बेसिक्स हर चीज़ का आसान होता है, लेकिन जब उसको मॉडरेट कर देता है क्वेश्चंस को, क्वेश्चन को थोड़ा सा लेवल अप कर देता है, तब उन क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें, लैंग्वेज थोड़ी सी टिपिकल हो जाती है, वो अपन कल करेंगे मिसलिनियस क्वेश्चंस में। यहाँ तक कोई दिक्कत? बोले सर कोई दिक्कत नहीं। मैंने कहा आगे बढ़े एक और क्वेश्चन की तरफ, बोले सर बिल्कुल आगे बढ़िए। और नेक्स्ट टाइप की तरफ बढ़ते हैं भाई साहब। अगला टाइप आपसे क्या कह रहा है, दो नंबर्स का सम दे रखा है 528 तथा उनका HCF और LCM दे रखा, ओहो इसमें तो केवल केवल HCF दे रखा है भाई साहब, इसमें तो केवल HCF दे रखा है। कितना दे रखा है, 33 दे रखा है। तो आपसे पूछ रहा है ऐसे कितने पेयर संभव हैं। बढ़िया क्वेश्चन आ गया और रिसेंटली एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए थे एसएससी के अंदर, सीजीएल के अंदर। बताओ साहब इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, जल्दी से बताइए फटाफट से। अब हमें उनका क्या मालूम है, मैसे पे कितना है, 33 है, ठीक है। दो नंबर्स हैं, एक नंबर हो गई एक्स, ठीक है, एक नंबर हो गई एक्स और एक नंबर हो गई भाई साहब वाई, ठीक है। एक नंबर हो गई आपके एक्स और दूसरी नंबर हो गई आपके वाई। बोला सर एकदम बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। अब उनका HCF दे रखा है कितना, 33। तो भाई साहब इनका अगर मैं बात करूं तो 33x plus thirty three Y, ये इनका सम होगा क्या? बोले सर बिल्कुल होगा। मैंने बताया था ना आपको, जब भी आपका रेशियो में अगर HCF है तो अपन उसको डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके नंबर्स बना सकते हैं। इधर कितना आ जाएगा, 528। बात क्लियर? बोले सर एकदम क्लियर। मैंने कहा ये लो साहब। अब सारी कहानी समझेंगे अपन, एक एक चीज समझेंगे, ठीक है। यहाँ से कॉमन क्या आ रहा है सर, 33 कॉमन आ रहा है, मैंने कहा लेके पटक दो। X plus Y, x plus Y इधर कितना आ जाएगा सर, 528 आ जाएगा। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। 11 से कट रहा है क्या? बोले सर बिल्कुल कट रहा है। मैंने कहा काटो फिर। 11 से कितनी बार, 3 टाइम्स। 11 से कितनी है सर, 4, इधर कितना आ रहा है सर 8, यानी 3 से कितनी बार गया, 16 बार, यानी x plus Y की वैल्यू कितनी आ रही है भाई साहब, x plus Y की वैल्यू कितनी आ गई सर, x plus Y की वैल्यू आ गई 16। अब यहां तक तो क्वेश्चन अपन ने कर लिया, इसके बाद क्या है, देखो हमें दो ऐसे पेयर लेने हैं जिनका सम कितना आ जाए सर, 16 आ जाए। को प्राइम नंबर्स लेने हैं, को प्राइम नंबर्स ऐसे दो नंबर्स होते हैं जिनका HCF कितना होता है, 1 होता है, ठीक है। अब देखो हमें ऐसे दो नंबर लेना है जिनका सम कितना आ जाए सर, 16 आ जाए, ठीक है। कौन कौन से नंबर हो सकते हैं सर, एक तो 1 और 15 हो सकता है, मैंने कहा बिल्कुल हो सकता है भाई साहब, एक पेयर तो ये हो सकता है। अब इनका जो आपको ना HCF भी कितना होना चाहिए सर, 1 ही आना चाहिए। ऐसा नहीं लेना कि 8 और 6 ले लो, बोले सर 8 और 6 तो नहीं है, 8 और 8 ले लो, तो भाई उनका जो HCF है वो 1 थोड़ी ना रहा है, को प्राइम नंबर्स होने चाहिए, ठीक है। तो भाई साहब ये 1 और 15 हो गया। इसके अलावा कौन कौन से हो सकते हैं सर, इसके अलावा हो सकते हैं 3 और 13, मैंने कहा बिल्कुल हो सकते हैं भाई साहब 3 एंड 13। एक कौन सा हो सकता है सर, एक हो सकता है भाई साहब आपके 9, 7 एंड 9, बोले सर बिल्कुल हो सकता है 7 और 9। और एक ऐसे मत करना दो बार लिख दो, ठीक है। और एक कौन सा हो सकता है, एक कौन सा हो सकता है आपका, एक हो सकता है 9 7 हो गया, 3 13 हो गया, और कौन कौन सा हो सकता है, एक नंबर और हो सकता है कौन सा, देखो साहब ध्यान से, वो हो सकता है भाई साहब आपका थ्री थर्टीन हो गया, फिफ्टीन फिफ्टीन वन हो गया, फोर्टीन हो गया साहब, फोर्टीन और ये होगा नहीं, थर्टीन वाला हो गया, इलेवन और फाइव, इलेवन इलेवन और फाइव, ये भी तो हो सकता है। बोले सर बिल्कुल हो सकता है। इसके अलावा कोई हो सकता है क्या जिनका HCF आपका वन है? बोले सर देखो HCF कितना आ रहा है, वन आ रहा है, वन आ रहा है, वन आ रहा है, दोनों को ऐड करो, वन फिफ्टीन सिक्सटीन, थ्री और थर्टीन सिक्सटीन, नाइन और सेवन कितना सिक्सटीन, इलेवन और फाइव सिक्सटीन, यानी कितने पेयर बन सकते हैं भाई साहब, चार पेयर बन सकते हैं। और ये फोर पेयर हमारे क्वेश्चन का एकदम करेक्ट आंसर है। बात क्लियर है क्या? बोले एकदम क्लियर है। एक और क्वेश्चन कराता हूं मैं ऐसा टिट्टो ऐसा ऐसा क्वेश्चन आपको ट्राई करना भाई साहब, सेम टू सेम ऐसा क्वेश्चन है, निपटा दो भाई साहब इस क्वेश्चन को। दो नंबर्स का सम दे रखा है टू वन सिक्स, तो उनका HCF दे रखा है ट्वेंटी सेवन। तो भाई साहब देखो ट्वेंटी सेवन कॉमन आएगा आएगा एक्स प्लस वाई। अपन को स्टेप अब कम करनी है, हमें एग्जाम में स्टेप के नंबर थोड़ी ना मिलते हैं, हम कितनी कम स्टेप में क्वेश्चन को निपटा देते हैं उसके नंबर मिलते हैं। तो हमने सीख लिया, अब डायरेक्ट क्वेश्चन को करेंगे टू वन सिक्स, ठीक है। बोले सर एकदम बढ़िया, थ्री से काट दें क्या, थ्री से कितनी बार नाइन टाइम्स और थ्री से कितनी बार सर सेवन, इधर कितना आ जा रहा है टू, यानी इधर कितना हो रहा है सर एट, यानी एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ रही है, एट आ रही है। अब तो आपसे पूछा है वही पेयर पूछा है, तो भाई साहब कौन कौन से पेयर हो सकते हैं जिनको ऐड करने पर कितना है भाई साहब, जिनको ऐड करने पर कितना है एट आए, और उनका HCF कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए, यानी कितना हो जाएगा वन और सेवन, सर एकदम बढ़िया। इसके अलावा कौन सा हो जाएगा फाइव एंड थ्री, क्या इसके अलावा कोई और नंबर हो सकता है क्या? बोले सर और कोई नहीं हो सकता, फोर फोर नहीं होगा, फाइव थ्री हो गया, बस इतने नंबर हो सकते हैं। HCF कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए, यानी हमारा आंसर कितना आ गया, दो पेयर बनेंगे भाई साहब, option number two is the correct answer. Clear है क्या कहानी? बोले सर एकदम क्लियर है। मैंने कहा चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, देखिए साहब, दो सम, दो नंबर्स का HCF दे रखा है और इनका मल्टीप्लिकेशन गिवन है। देखो अभी तक अपन क्या कर रहे थे, एडिशन गिवन था, अब हमारे पास क्या है, मल्टीप्लिकेशन गिवन है। 15 उनका क्या है, HCF है, ठीक है, और मल्टीप्लिकेशन कितना है सर, सिक्स थ्री डबल जीरो है। तो कैसे कितने नंबर्स हो सकते हैं? मैंने कहा ठीक है, एक नंबर मान लिया एक्स, एक नंबर मान लिया वाई, इनका HCF 15 और इनका मल्टीप्लिकेशन कितना आ जाएगा भाई साहब, सिक्स थ्री डबल जीरो। यही होगा क्या? बोले सर बिल्कुल यही होने वाला है। देखो इनका HCF कितना आ रहा है, फिफ्टीन आ रहा है, दो नंबर्स कितने हो गए सर, एक को एक्स माना एक को वाई माना। तो बोले सर एकदम बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैंने कहा काटो फिर, आपके किससे कट रहा है, काटने की कोशिश करते हैं भाई साहब, ठीक है। चलिए साहब फिफ्टीन से काटेंगे, थ्री से काटे, थ्री से काटते हैं सर फाइव टाइम्स, और थ्री से कितनी जा रहा है सर, थ्री से जा रहा है टू, इधर कितना वन, इधर जीरो, इधर जीरो, ठीक है। और फाइव से कितनी टाइम जा रहा है सर, फाइव से जा रहा है फोर टाइम्स, इधर कितना हो जाएगा फोर टू जीरो। और फिफ्टीन से काटो, फिफ्टीन से कितनी टाइम जा रहा है ये, फिफ्टीन से जा रहा है सर फिफ्टीन टू जा, और इधर कितना हो जाएगा सर टू, इधर कितना हो जाएगा भाई साहब टू, इधर कितना हो जाएगा सर, इधर बच गया वन टू जीरो, ट्वेंटी एट, यानी हमारे पास x इंटू वाई इसकी वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी एट आ गई। अब ध्यान रखना इससे पहले वाले क्वेश्चंस में यहाँ क्या आ रहा था, x plus Y आ रहा था, तो अपन क्या कर रहे थे, उनको ऐड कर रहे थे। अब यहाँ क्या आ रहा है, x इंटू वाई आ रहा है, तो भावनाओं में मत बहना, दो ऐसे नंबर लेना जिनको मल्टीप्लिकेशन कितना है, 28 है। वहां एडिशन कर रहे थे क्योंकि वहां पे एडिशन की बात थी या मल्टीप्लिकेशन की बात है, तो भाई साहब मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखो 28 ऐसे कौन से नंबर है जिनको मल्टीप्लाई करने पर 28 आते हैं, लेकिन उनका जो HCF है वो 1 होना चाहिए, बस इतना सा ध्यान रखना है हमें, ठीक है। तो भाई साहब एक तो वन, एक तो आपके हो गया फोर एंड सेवन, ठीक है, एक तो फोर एंड सेवन हो सकता है, बोले सर एकदम बढ़िया, और एक वन एंड ट्वेंटी एट हो सकता है, ये हो सकता है ना, वन टू ट्वेंटी एट करेंगे। इसके अलावा कौन सा हो सकता है सर? इसके अलावा नहीं हो सकता, कोई सा भी नहीं हो सकता, करके देख लो भाई साहब। इसके अलावा देखो आप फोर्टीन इंटू टू करोगे तो ट्वेंटी एट, लेकिन HCF वन नहीं आएगा, यानी कितने पेयर बनेंगे भाई साहब, टू ही पेयर बनेंगे, इससे ज्यादा पेयर नहीं बन सकते। तो अपन ने HCF LCM का पहला पार्ट पढ़ा, हर एक चीज को बारीकी से पढ़ा, छोटी छोटी चीजें अपन ने पढ़ी हैं। कल क्वेश्चंस का लेवल बढ़ेगा क्योंकि कल अपन क्वेश्चंस करेंगे मिसलिनियस क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ठीक है साहब। तो उम्मीद करता हूं आज की क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी, बेसिक चीजें आपको समझ में आई होंगी। कल कुछ और बेहतरीन क्वेश्चंस, बेहतरीन कंसेप्ट के साथ आपसे वापस से मुलाकात होगी। तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।